हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब स्वस्थ होंगे। आइए आज आपका नया पाठ सांख्यिकी पढ़ना आरंभ करते हैं। कक्षा नौ में आप दिए हुए आंकड़ों को अवर्गीकृत एवं वर्गीकृत बारंबारता बटनों में व्यवस्थित करना सीख चुके हैं। आपने आंकड़ों को चित्रीय रूप से विभिन्न आलेखों जैसे दंड आलेख, आयत चित्र, इनमें असमान चौड़ाई वाले वर्ग अंतराल भी सम्मिलित थे और बारंबारता बहुभुजों के रूप में निरूपित करना भी सीखा था। तथ्य तो यह है कि आप अवर्गीकृत आंकड़ों के कुछ संख्यात्मक प्रतिनिधि न्यूमेरिकल रिप्रेजेंटेटिव ज्ञात करके एक कदम आगे बढ़ गए थे। इन संख्यात्मक प्रतिनिधियों को केंद्रीय प्रवृत्ति के मापक यानी मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी कहते हैं। हमने ऐसे तीन मापकों अर्थात माध्य यानी मीन, माध्यक यानी मीडियन और बहुलक यानी मोड का अध्ययन किया था। इस अध्याय में हम इन तीनों मापकों अर्थात माध्य, माध्यक और बहुलक का अध्ययन अवर्गीकृत आंकड़ों से वर्गीकृत आंकड़ों के लिए आगे बढ़ाएंगे। हम संचयी बारंबारता यानी क्युमुलेटिव फ्रीक्वेंसी और संचयी बारंबारता सारणी की अवधारणाओं की चर्चा भी करेंगे तथा यह भी सीखेंगे कि संचयी बारंबारता वक्रों यानी क्युमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व्स जो तोरण यानी ओजाइव्स कहलाती हैं को किस प्रकार खींचा जाता है। तो आइए हम देखते हैं माध्य कैसे हमने निकालना सीखा था। जैसा कि हम पहले से जानते हैं, दिए हुए प्रेक्षणों का माध्य या औसत सभी प्रेक्षणों के मानों के योग को प्रेक्षणों की कुल संख्या से भाग देकर प्राप्त किया जाता है। कक्षा नौ से याद कीजिए कि यदि प्रेक्षणों x1, x2, xn की बारंबारताएं क्रमशः f1, f2, fn हों तो इसका अर्थ है कि प्रेक्षण x1, f1 बार आता है, प्रेक्षण x2, f2 बार आता है इत्यादि।
अब सभी प्रेक्षणों के मानों का योग बराबर होगा f1x1 plus f2x2 plus fn xn है तथा प्रेक्षणों की संख्या f1 plus f2 plus fn है। अतः इनका माध्य x निम्नलिखित द्वारा प्राप्त होगा। X बराबर f1x1 plus f2x2 plus fn xn बटा f1 plus f2 plus fn। ठीक है बच्चों, आइए देखते हैं आगे। याद कीजिए कि उपरोक्त को संक्षिप्त रूप में एक यूनानी अक्षर बड़ा सिग्मा यानी कैपिटल सिग्मा से व्यक्त करते हैं। इस अक्षर का अर्थ है जोड़ना यानी समेशन, अर्थात x बराबर सिग्मा एफ I x आई बटा समेशन या सिग्मा एफ आई। इसे और अधिक संक्षिप्त रूप में x बराबर सिग्मा एफ I x आई बटा सिग्मा एफ आई लिखते हैं। यह समझते हुए कि i का मान एक से n तक विचरण करता है। आइए इस सूत्र का निम्नलिखित उदाहरण में माध्य याद करने के लिए उपयोग करें। किसी स्कूल की कक्षा 10 के 30 विद्यार्थियों द्वारा गणित के एक पेपर में 100 में से प्राप्त किए गए अंक नीचे एक सारणी में दिए गए हैं। इन विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त अंकों का माध्य ज्ञात कीजिए। प्राप्तांक और विद्यार्थियों की संख्या इस प्रकार है। प्राप्तांक है 10, 20, 36, 40, 50, 56, 60, 70, 72, 80, 88, बानवे और पिचानवे। और ये आप देख रहे हो आगे विद्यार्थियों की संख्या दे रखी है एक एक तीन चार तीन दो चार चार एक एक दो तीन एक। याद कीजिए कि माध्य ज्ञात करने के लिए हमें प्रत्येक xi से उसकी संगत बारंबारता fi द्वारा गुणनफल की आवश्यकता है। अतः आइए इन गुणनफलों को सारणी में दर्शाए अनुसार एक स्तंभ में रखें। आगे देखें, ये हमारे पास प्राप्तांक है xi और ये है विद्यार्थियों की संख्या fi। ये देखिए यहाँ पर कुल विद्यार्थी 30 हैं तो सिग्मा fi हुआ 30 और आगे हमने निकाला है गुणनफल fi xi। 10 को 1 से गुणा किया 10 आया, 20 को 1 से किया 20 आया और 36 को 3 से किया 108 आया। इसी प्रकार हमने सारे गुणनफल कर लिए और इनका योग किया एफ I x आई जो आया हमें सत्रह सौ उनासी।
अब हम इसका सूत्र जानते हैं। X बराबर sigma F I X I बटा सिग्मा एफ़ आई, जो बराबर हुआ सत्रह सौ उनासी बटा तीस और ये हुआ उनसठ दशमलव तीन। अतः प्राप्त किया गया माध्य अंक उनसठ दशमलव तीन है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? आइए अगला प्रश्न देखें। प्रत्येक वर्ग अंतराल के लिए हमें एक ऐसे बिंदु मान की आवश्यकता है जो पूरे अंतराल को प्रतिनिधित्व करे। यह मान लिया जाता है कि प्रत्येक वर्ग अंतराल की बारंबारता उसके मध्य बिंदु के चारों ओर केंद्रित होती है। अतः प्रत्येक वर्ग के मध्य बिंदु यानी मिड पॉइंट या वर्ग चिन्ह, जिसको हम क्लास मार्क कहते हैं, को उस वर्ग में आने वाली सभी प्रेक्षणों का प्रतिनिधि यानी रिप्रेजेंटेटिव माना जा सकता है। याद कीजिए कि हम एक वर्ग अंतराल का मध्य बिंदु या वर्ग चिन्ह उसकी ऊपरी और निचली सीमाओं का औसत निकालकर ज्ञात करते हैं। अर्थात वर्ग चिन्ह बराबर है ऊपरी वर्ग सीमा प्लस निचली वर्ग सीमा बटा दो। आइए हम इसको समझते हैं उदाहरण द्वारा। नीचे दी गई सारणी भारत के विभिन्न राज्यों एवं संघीय क्षेत्रों, यूनियन टेरिटरीज के ग्रामीण क्षेत्रों के प्राथमिक विद्यालयों में महिला शिक्षकों के प्रतिशत बंटन को दर्शाती है। इस अनुच्छेद में चर्चित तीनों विधियों से महिला शिक्षकों का माध्य प्रतिशत ज्ञात कीजिए। हमारे पास महिला शिक्षकों का प्रतिशत दिया है 15 से 25, 25 से 35, 35 से 45, 45 से 55, 55 से 65, 65 से 75 और 75 से पिचासी। और राज्यों संघीय क्षेत्रों की संख्या इस प्रकार है छः, ग्यारह, सात, चार, चार, दो, एक। आइए प्रत्येक वर्ग अंतराल का एक्स आई ज्ञात करें और उन्हें एक स्तंभ में रखें। ये हमारे पास महिला शिक्षकों का प्रतिशत दिया हुआ है। राज्य संघीय क्षेत्रों की संख्या एफ आई ये हमने यहाँ पे लिख ली और ये हमारे पास आया पंद्रह प्लस पच्चीस बटा दो, कितना आएगा एक्स आई? बीस। देखिए पंद्रह को पच्चीस में जोड़ेंगे आएगा चालीस, चालीस को दो से भाग देंगे तो हमें मिलेगा बीस। इसी प्रकार पच्चीस प्लस पैंतीस बटा दो तीस, और हमने सारे एक्स आई इस प्रकार निकाल लिए। या हम ए को क्या मान रहे हैं? पचास।
ठीक है। और h हमारा कितना है, 25 में से 15 घटा दीजिए, कितना आएगा 10, ठीक है। और di होगा xi माइनस पचास और ui बराबर होगा xi माइनस पचास बटा दस। अब हम di और ui याद करते हैं और इन्हें सारणी में रखते हैं। आइए देखिए, हमारे पास महिला शिक्षकों का प्रतिशत दिया हुआ है, राज्यों संघीय क्षेत्रों की संख्या, और हमने ये xi निकाला था अभी। Di हम निकालेंगे xi माइनस पचास करके। अब देखिए xi हमारे पास ये है, इसमें से हम 50 घटा देंगे तो क्या आएगा माइनस तीस, तीस में से पचास घटाएंगे तो आएगा माइनस बीस, चालीस में से पचास घटाएंगे माइनस दस, पचास में से पचास घटाएंगे शून्य, और इसमें से पचास घटाएंगे दस, बस इसी प्रकार से हमारे पास बीस और ये आ जाएगा तीस। अब हम निकालेंगे U I, X I minus पचास बटा दस। ये दस आया था हमें पच्चीस में से पंद्रह घटा के, यहाँ पे तीस को माइनस तीस को दस से भाग दिया, माइनस तीन माइनस दो माइनस एक शून्य एक दो तीन आया। अब हम निकालेंगे F I X I, F I और एक्स आई को हम गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा 120, 11 को 30 से करेंगे 330। इसी प्रकार हमने गुणा करके और यहाँ पे योग निकाला 1390। अब हम निकालेंगे एफ I D I. देखिए यह एफ आई है और ये डी आई है, तो 6 को माइनस तीस से गुणा किया 180, 11 को माइनस बीस से किया तो आया माइनस दो सौ बीस। इसी प्रकार से हमें हमने योग किया तो माइनस तीन सौ साठ आएगा। और फिर हमने निकाला एफ I you आई, इसमें एफ आई छः है और यू आई माइनस तीन है, तो छः को माइनस तीस से गुणा किया तो माइनस तेरह, ग्यारह को माइनस दो से किया माइनस बाईस। इस प्रकार हमने इसका योग करके निकाला तो माइनस छत्तीस आया। अब देखिए उपरोक्त सारणी में हमें सिग्मा एफ आई कितना दे रखा है, ये सिग्मा एफ आई है पैंतीस और sigma F I X I है हमारे पास तेरह सौ नब्बे, sigma F I D I है माइनस तीन सौ साठ और sigma F I U I है माइनस छत्तीस। अब आगे देखिए हम सूत्र में रखेंगे प्रत्यक्ष विधि का प्रयोग करने से x बराबर है sigma F I X I बटा सिग्मा एफ आई, जो बराबर होगा तेरह सौ नब्बे बटा पैंतीस, और इसको हम निकालेंगे तो आएगा उनतालीस दशमलव सात एक।
कल्पित माध्य विधि का प्रयोग करने से हमारे पास सूत्र है x बराबर a plus sigma F I D I बटा सिग्मा एफ I. ए हमारे पास था 50 प्लस ये हमने योग निकाला था, कितना था? माइनस तीन सौ साठ बटा पैंतीस, और इसको हल करके हमें मिलेगा उनतालीस दशमलव सात एक। पग विचलन विधि के प्रयोग से x बराबर है a plus sigma F I U I बटा सिग्मा एफ आई गुना h। अब इसमें हमने मान रखा 50 प्लस माइनस छत्तीस बटा पैंतीस गुना दस, और इसको भी हल करके हम क्या पाते हैं, ये आया हमारे पास उनतालीस दशमलव सात एक। अतः ग्रामीण क्षेत्रों के प्राथमिक विद्यालयों में महिला शिक्षकों का माध्य प्रतिशत उनतालीस दशमलव सात एक है। समझ में आया बच्चों? हमने तीनों विधि से यहाँ हल करके निकाला कि हमारे पास माध्य सब बराबर आए हैं। ठीक है, टिप्पणी पर गौर करें पहले, अगला प्रश्न करने से पहले। सभी तीनों विधियों से प्राप्त परिणाम एक ही समान है, अतः माध्य ज्ञात करने की विधि चुनना इस बात पर निर्भर करता है कि xi और fi के मान क्या हैं। यदि xi और fi पर्याप्त रूप से छोटे हैं तो प्रत्यक्ष विधि उपयुक्त रहती है। यदि xi और fi के मान संख्यात्मक रूप से बड़े हैं तो हम कल्पित माध्य विधि या पग विचलन विधि का प्रयोग कर सकते हैं। यदि वर्गमाप असमान हैं और xi संख्यात्मक रूप से बड़े हैं तो भी हम सभी di का एक उपयुक्त सर्वनिष्ठ गुणनखंड h लेकर पग विचलन विधि का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, आइए अगला उदाहरण देखते हैं। नीचे दिया हुआ बंटन एक दिवसीय क्रिकेट मैचों में गेंदबाजों द्वारा लिए गए विकेटों की संख्या दर्शाता है। उपयुक्त विधि चुनते हुए लिए गए विकेटों का माध्य ज्ञात कीजिए। यह माध्य क्या सूचित करता है, ये हमें बताना है। विकेटों की संख्या इस प्रकार दे रखी है, 20 से 60, 60 से 100, 100 से 150, 150 से 250, 250 से 350, 350 से 450। और गेंदबाजों की संख्या इस प्रकार है, 7, 5, 16, 12, 2, 3।
आइए हल समझ लेते हैं। यहाँ वर्ग माप भिन्न भिन्न हैं तथा xi संख्यात्मक रूप से बड़े हैं। आइए a बराबर 200 और h बराबर 20 लेकर पग विचलन विधि का प्रयोग करें। तब हम सारणी में दर्शाएँ अनुसार आंकड़े प्राप्त करते हैं। देखिए, यहाँ पर लिए गए विकेटों की संख्या दर्शाई गई है। गेंदबाजों की संख्या एफ आई यहाँ पर लिख ली हमने, और एक्स आई आपने सीखा था कैसे निकालना है, 20 प्लस साठ बटा दो, ये हुआ अस्सी बटा दो चालीस, साठ प्लस सौ एक सौ साठ बटा दो अस्सी। इस प्रकार से हमने सब एक्स आई निकाले। अब हम निकालेंगे डी I. D I है एक्स आई माइनस दो सौ, ए हमने लिया है यहाँ पे दो सौ, ठीक है। अब देखिए चालीस में से दो सौ घटाएंगे माइनस एक सौ साठ, अस्सी में से दो सौ घटाएंगे माइनस एक सौ बीस, एक सौ पच्चीस में से दो सौ घटाएंगे माइनस पिचहत्तर। इस प्रकार से हमने ये मान निकाले। और अब हम यू आई निकालेंगे। यू आई क्या है? डी आई बटा बीस। बीस कहाँ से आया हमारे पास? ये हमारे पास यहाँ पर माइनस आठ, माइनस एक सौ साठ को हमने बीस से भाग दिया तो माइनस आठ, माइनस एक सौ बीस को बीस से भाग दिया तो माइनस छः। इस प्रकार से हमें ये संख्या आई। और फिर हमने यू आई एफ आई निकाला है। ये हमारे पास एफ आई है, ये हमारे पास यू आई है। इनका हम गुणा करेंगे, गुणनफल निकलेगा सात को माइनस आठ से और पाँच को माइनस छः से, सोलह को माइनस तीन दशमलव सात पाँच से। इस प्रकार हमें इसका योग मिलेगा माइनस एक सौ छः। और यू हम निकालेंगे माइनस एक सौ छः बटा पैंतालीस, इसलिए x बराबर होगा दो सौ प्लस बीस गुना माइनस एक सौ छः बटा पैंतालीस, और ये हुआ दो सौ माइनस सैंतालीस दशमलव एक एक, जो बराबर होगा एक सौ बावन दशमलव आठ नौ। यह हमें बताता है कि उपरोक्त 45 गेंदबाजों ने एक दिवसीय क्रिकेट मैच में औसत से विकेट लिए हैं। एक सौ बावन दशमलव आठ नौ की औसत से विकेट लिए हैं। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखें। आपकी प्रश्नावली चौदह दशमलव एक का पहला प्रश्न, किसी फैक्ट्री के श्रमिकों की दैनिक मजदूरी के निम्नलिखित बंटन पर विचार कीजिए। दैनिक मजदूरी रुपए में और श्रमिकों की संख्या उनके सामने दर्शाई गई है। 500 से 520 12, 520 से 540 14, 540 से 560 8, 560 से 580 6 और 580 से 600 के बीच में 10।
एक उपयुक्त विधि का प्रयोग करते हुए इस फैक्ट्री के श्रमिकों की माध्य दैनिक मजदूरी ज्ञात कीजिए। आइए सूत्र का प्रयोग करेंगे। वर्ग चिन्ह निकालने के लिए xi बराबर ऊपरी वर्ग सीमा प्लस निचली वर्ग सीमा बटा दो। बंटन का वर्ग माप h बराबर 20 है और 150 को कल्पित माध्य a माना है। DI UI और FI UI का मान निम्नलिखित सारणी में प्राप्त कर सकते हैं। देखिए, ये हमारे पास दैनिक मजदूरी रुपए में है, श्रमिकों की संख्या दी हुई है और XI हमने निकाला 100 प्लस 120, ये हुआ 220 बटा दो यानी 110, 120 प्लस 140, 260 बटा दो 130 इत्यादि ऐसे हमने निकालेंगे। और DI निकालेंगे XI minus डेढ़ सौ, एक सौ दस माइनस डेढ़ सौ ये हो जाएगा माइनस चालीस, एक सौ तीस माइनस डेढ़ सौ ये हो जाएगा माइनस बीस। इस प्रकार हमने ये 170 में से डेढ़ सौ निकालेंगे, 190 में से डेढ़ सौ निकालेंगे, ये हो जाएगा 40। अब UI निकालने के लिए DI को 20 से भाग दे देंगे, ये हमारे पास आ जाएगा माइनस चालीस बटा बीस जो आया माइनस दो, माइनस बीस बटा बीस माइनस एक, इस प्रकार शून्य एक दो मिला। अब हम ये हमारे पास FI था और ये हमारे पास UI है, इनका गुणनफल निकालेंगे। देखिए 12 को माइनस दो से गुणा किया माइनस चौबीस, चौदह को माइनस एक से किया माइनस चौदह, इस प्रकार हमारे पास इसका योग आया माइनस बारह। ठीक है बच्चों, आइए आगे हम इसको निकालते हैं। यहाँ सारणी से हमें निम्नलिखित मान प्राप्त होते हैं। सिग्मा एफ आई कितना था पचास, sigma F I U I हमें मिला था माइनस बारह, ए हमने लिया था डेढ़ सौ और एच था बीस। माध्य हमारे पास पता है हमें x बराबर A plus sigma F I U I बटा सिग्मा एफ आई गुना एच, डेढ़ सौ प्लस माइनस बारह बटा पचास गुना बीस। इसको हम हल करेंगे, डेढ़ सौ माइनस, अब देखिए शून्य से शून्य कट जाएगा, बारह दुना चौबीस बटा पाँच आएगा। इसको हल करेंगे तो डेढ़ सौ माइनस चार दशमलव आठ आया, इसको हल करके एक सौ पैंतालीस दशमलव दो मिलेगा। अतः इस फैक्ट्री के श्रमिकों की माध्य दैनिक मजदूरी एक सौ पैंतालीस रुपये बीस पैसे है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? आइए अगला प्रश्न करते हैं।
निम्नलिखित बंटन एक मोहल्ले के बच्चों के दैनिक जेब खर्च दर्शाता है। माध्य जेब खर्च अठारह रुपये है। लुप्त बारंबारता एफ ज्ञात कीजिए। बहुत ही प्यारा प्रश्न है। यहाँ माध्य हमें दिया हुआ है, कितना है? अठारह रुपये, और हमें क्या निकालना है? लुप्त बारंबारता एफ ज्ञात करना है। ठीक है, प्रत्येक वर्ग अंतराल के लिए वर्ग चिन्ह ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित सूत्र हम प्रयोग करेंगे। वर्ग चिन्ह x बराबर है ऊपरी वर्ग सीमा प्लस निचली वर्ग सीमा बटा दो। बंटन का वर्गमाप h यहाँ पर दो है। देखिए तेरह माइनस ग्यारह दो हुआ, पंद्रह माइनस तेरह दो। अठारह को कल्पित माध्य a माना। DI और FIDI का मान निम्नलिखित सारणी से प्राप्त कर सकते हैं। देखिए दैनिक जेब भत्ता रुपए में हमने इस प्रकार लिखा और बच्चों की संख्या FI हमें दे रखी है यहाँ पर, हमने इसको जोड़ा तो हमें मिला चवालीस प्लस एफ, और XI हमने वैसे ही निकाला ग्यारह प्लस तेरह बटा दो, चौबीस बटा दो हुआ बारह, तेरह प्लस पंद्रह हुआ अट्ठाईस को दो से भाग किया चौदह। इसी प्रकार हमने XI निकाले। अब हम निकालेंगे DI। कैसे निकालेंगे? यहाँ पे A हमें दिया हुआ है अठारह, ठीक है, तो हमने बारह में से अठारह को घटा लिया। इसी प्रकार चौदह माइनस अठारह माइनस चार, सोलह माइनस अठारह माइनस दो, और इस प्रकार हमारे पास ये बाईस माइनस अठारह हुआ चार, चौबीस माइनस अठारह हुआ छः। तो ये हमारे पास DI आ गए और FI हमारे पास ये पहले से थे। FI और DI को गुना करके ये गुणनफल हमारे पास आ जाएंगे माइनस बयालीस माइनस चौबीस इत्यादि, और इनका हम योग करेंगे तो हमें मिलेगा दो एफ प्लस चालीस। दो एफ ये हम करके देखते हैं, माइनस बयालीस माइनस चौबीस माइनस अट्ठारह और ये हमारे पास हुआ चवालीस, तो ये हुआ माइनस चालीस, तो दो एफ माइनस चालीस, इसका मतलब sigma F I D I बराबर हुआ दो एफ माइनस चालीस। अब आगे देखिए हम सूत्र लगा के कैसे इसको हल करते हैं।
यहाँ सारणी से हमें निम्नलिखित मान प्राप्त होते हैं। सिग्मा एफ आई है चवालीस plus F, sigma F I D I बराबर है दो एफ माइनस चालीस और ए बराबर है अठारह। तो माध्य का सूत्र लगाएंगे, x बराबर a plus sigma F I D I बटा सिग्मा एफ आई। एक्स हमें दे रखा है यहाँ पर, माध्य x अठारह दे रखा है, बराबर है अठारह प्लस दो एफ माइनस चालीस बटा चवालीस प्लस एफ। अब देखिए अठारह को हम इधर अठारह ले आएंगे तो कैंसिल होकर के शून्य मिलेगा, शून्य बराबर दो एफ माइनस चालीस बटा चवालीस प्लस एफ। अब हम तिरछी गुना करेंगे, शून्य से चवालीस प्लस एफ को गुना करेंगे तो हमें शून्य मिलेगा। दो एफ माइनस चालीस बराबर शून्य, यानी दो एफ बराबर चालीस और एफ बराबर क्या हुआ, बीस। ठीक है बच्चों, यही हमें निकालना था। ठीक है, आइए अब गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। पहला प्रश्न, अवर्गीकृत आंकड़ों का माध्य तथा इन आंकड़ों को वर्गीकृत करने के बाद परिकलित किया गया माध्य सदैव बराबर होते हैं। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? अपने उत्तर के लिए कारण दीजिए। दूसरा प्रश्न, एक गणित टेस्ट में 20 विद्यार्थियों के निम्नलिखित प्राप्तांकों का माध्य ज्ञात कीजिए। प्राप्तांक 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60 और विद्यार्थियों की संख्या इस प्रकार है 2, 4, 7, 6, 1। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न, निम्नलिखित आंकड़ों का माध्य परिकलित कीजिए। वर्ग 4 से 7, 8 से 11, 12 से 15 और 16 से 19। बारंबारता है 5, 4, 9, 10। आसान है, कर लेंगे। अगला प्रश्न, 50 कर्मचारियों के एक प्रतिदर्श की दैनिक आय निम्नलिखित रूप में सारणीबद्ध है। आय रुपए में कर्मचारियों की संख्या 1 से दो सौ रुपये, दो सौ एक से चार सौ रुपये, चार सौ एक से छः सौ रुपये, छः सौ एक से आठ सौ रुपये। और कर्मचारियों की संख्या इस प्रकार है 14, 15, 14, 7। कर्मचारियों की माध्य दैनिक आय ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, आइए अब सारांश देख लेते हैं। केंद्रीय प्रवृत्ति के मापक, प्रत्यक्ष या सीधी विधि, माध्य x बराबर सिग्मा एफ I D I बटा सिग्मा एफ आई, जहां एक्स आई वर्ग चिन्ह आईवे वर्ग अंतराल का मध्य बिंदु है तथा एफ आई उसकी संगत बारंबारता है। कल्पित माध्य विधि, माध्य x बराबर a plus sigma F I D I बटा सिग्मा एफ आई, जहां a कल्पित माध्य है और प्रत्येक i के लिए डी आई बराबर है एक्स आई माइनस ए से एक्स आई के विचलन है। आगे पग विचलन विधि, माध्य x बराबर है a plus sigma F I U I बटा सिग्मा एफ I गुना h, जहाँ a कल्पित माध्य है, h वर्ग माप है तथा यू आई बराबर है एक्स आई माइनस ए बटा एच। यदि वर्ग माप साइज असमान हो तब भी तीसरा, ये जो आपने तीसरे में सूत्र दिया हुआ है वो प्रयोग किया जा सकता है। इसके लिए h को सभी di का एक उपयुक्त विभाजक लेना होगा। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।